सीरिया में विद्रोही गुटों ने राजधानी दमिश्क पर कब्जा जमा लिया है सीरिया में 27 नमबर को विद्रोही गुटों और सेना के बीच लड़ाई शुरू हुई थी वे दोही लड़ाकों ने एक एक कर चाव शहर जीतने के बाद 8 दिसंबर को रासधानी दमिश्क पर भी कब्ज़ा कर लिया और इसके साथी सीरिया में पाच दशक से जारी असद परवार के समराज का अंत हो गया है राश्ट्रपती बर्शर अलसर देश शोड का रूस भाग गए है रूसी राश्ट्रपती पुतिन ने असद और उनके परवार को राश्टने तिक शरण दी है अमेरिका ने सीरिया में असद सरकार के पतन का स्वागत क्या है वहीं सीरिया में रविवार को ISIS के ठिकानों पर 55 से ज्यादा ठिकानों पर 60 खमले किये गए